सुप्रभात बच्चों, आज हम पाठ नौ, अंडों की वापसी, एक कहानी है। हाँ वो पढ़ेंगे और समझेंगे। समुद्र की लहरों द्वारा टिटहरी के अंडे बहाकर ले जाने के बाद टिटहरी ने टिटहरे को उकसाया। एक पक्षी होता है टिटहरी, उसने क्या किया? टिटहरे को उकसाया। उकसाया मतलब उसको कहा, टिटहरा उत्तेजित स्वर में कहने लगा, संगठन में बहुत अधिक शक्ति है। मैं सभी पक्षियों को एकत्रित करूँगा और हम सब मिलकर समुद्र को दंड अवश्य देंगे। अब टिटहरी के बच्चे समुद्र की लहरों में चले गए थे, समुद्र ने अपनी लहरों में उन्हें बहा दिया था। अब टिटहरी को बहुत गुस्सा आया। उसने टिटहरे को कहा कि ये क्या होता है, हैं कि वो हमारे अंडे ही ले गया और आप कुछ करते क्यों नहीं? तो उसने टिटहरे को बहुत गुस्सा आ गया। उसने क्या कहा, संगठन में बहुत अधिक शक्ति, संगठन मतलब एकजुट, जो एक व्यक्ति नहीं कर सकता सब मिलकर कर सकते हैं, है ना। एक एक उंगली कुछ कर सकती है क्या? नहीं ना। अगर पूरा हाथ मिल जाता है तो कर सकते हैं ना अपन, कोई भी सामान उठा लेते हैं। एक उंगली से सामान उठाने में कितनी दिक्कत होगी आपको, वैसे तो उठेगा नहीं, है ना। तो संगठन में शक्ति होती है। सभी पक्षियों को एकत्रित मतलब इकट्ठा करके हम सब समुद्र से समुद्र को दंड अवश्य देंगे। अपने पति टिटहरे की यह घोषणा सुनकर टिटहरी का सीना गर्व से फूल गया। उसने कहा ठीक है, इन्होंने मेरे बच्चे ले लिए, अब मैं इनको नहीं छोड़ेंगे और मेरा पति भी बोल रहा है। तो उसका सीना क्या गर्व से फूल गया। वह पुलकित स्वर में कहने लगी, यदि आपने समुद्र को दंड देने का निर्णय कर ही लिया है तो बहुत अच्छा है। क्या कि अगर आपने इसको सोच लिया है कि समुद्र को दंड देना है तो ये निर्णय बहुत अच्छा है। हम सभी मिलकर समुद्र को दंड देने का कोई ना कोई मार्ग अवश्य निकाल लेंगे। क्या कि हम सब मिल जाएँगे और समुद्र को दंड देंगे। समुद्र को अपने अथाह जल भंडार पर बहुत घमंड है, यदि उसे सुखा दिया जाए तो कैसा रहेगा। अब क्या कहा उन्होंने, समुद्र को तो बहुत घमंड है अपने ऊपर कि मेरे पास इतना पानी पानी है, मैं किसी को भी बहा के ले जा सकता हूँ। अगर अब इसका पानी सुखा दें तो कैसा रहेगा। टिटहरे को अपनी पत्नी का सुझाव बहुत अच्छा लगा। क्या लगा? सुझाव मतलब कि हाँ ये ऐसा कर सकते हैं। अपने सभी पक्षियों की सभा बुलाई। उसने सभी से समुद्र को सुखाने में सहयोग करने की प्रार्थना की। उसने कहा समुद्र को सुखाओ मिलकर।
ऐसी प्रार्थना की। सभी पक्षी आपस में विचार विमर्श करने के पश्चात इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि उनके लिए समुद्र को सुखा पाना संभव नहीं। अब क्या क्या चोंच से पानी भर भर के बाहर डालते जाओगे तो क्या समुद्र सूख जाएगा क्या? नहीं ना। तो सबने पूरा विचार किया और कहा कि भाई समुद्र नहीं सूख सकता, और कोई उपाय सोचो। इसी बीच सभा में उपस्थित एक बुद्धिमान पक्षी ने कहा, मित्रों, इस संकट की घड़ी में हमें अपने स्वामी गरुड़ की, गरुड़ जी से मिलना चाहिए। क्या पक्षियों के स्वामी कौन है? गरुड़। तो उन्होंने क्या कहा कि नहीं नहीं, हम समुद्र को नहीं सुखा सकते और हम अपने गरुड़ से मिलते हैं, गरुड़ पक्षी से। पक्षियों के राजा होने के नाते समुद्र के इस अत्याचार से अपनी प्रजा की रक्षा करना उनका धर्म है और प्रथम कर्तव्य भी है। मतलब अगर समुद्र गलत काम कर रहा है तो वो हमारा राजा है, पक्षियों का राजा गरुड़ होता है, तो हमें क्या करना चाहिए? उसको बताना चाहिए और उसका काम है कि वो प्रजा की रक्षा करे और अपना धर्म निभाए। मुझे विश्वास है कि वे अपने दायित्व को निभाने से इनकार नहीं करेंगे। क्या कहा बुद्धिमान पक्षी ने? कि विश्वास है कि वो हमारी बात सुनेंगे और हमारा सहयोग करेंगे।